वेल गाइस क्या आप अपना Instagram account डिलेट करना चाहते हो तो इस वीडियो को end तक देखना है आज की सुड़ोपे मैं बताने वाला हूँ कि आप अपना Instagram account डिलेट केसे कर सकते हो वो भी permanently लाइफ टेम के लिए आप अपना Instagram account डिलेट कर सकते हो बट आपको इससे पहले इस वीड इंट्रेस्टिंग वीडियो आप सबसे पहले देख सको चलेगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं वेल गाइस आप सबसे पहले आप अपना Instagram account ओपन कर लो ओपन करने के बाद जो स्टेप्स मैं फॉलो करता हूं सेम स्टेप्स आपको भी फॉलो करना है या पर आपको इसके ऊपर उपर प्लिक करना है जो स्टेप्स मैं फॉलो करता हूं सेम स्टेप्स आपको फॉलो करना है या आपको कोई भी मिस्टेक्स नहीं करना है वह आपको सबसे नीचे एक features रिग जाएगा जस्ट आकौन्ड की नीचे है help like apps क्यों पर क्लिग करेंगे तो आपके साम एक न्यूट इंटरफेस एक न्यू पेज आ आजाएंगे आप अपना Instagram account पूरा याँपर manage and customize कर सकते हो अगर आप चाहो तो आप अपना Instagram account lifetime and permanently delete कर सकते हो well guys याँपर आप जिसकी देख सकते हो temporarily deactivate Instagram account next delete your Instagram account next access your data on Instagram next आपके सामने कई तरह के interface and options आजाएंगे well guys अगर आप अपना Instagram account permanently lifetime के लिए delete करना चाहते हो तो आपको याँपर क्लिक करना पड़ेगा temporarily deactivate Instagram account आपको इसी के अंदर delete account का feature update मिल जाएगा आपको अलकसा नहीं मिलेगा याँपर आपको कई सारे features मिल जाएंगे बट इसके अंदर आपको delete का option नहीं मिलेगा आपको temporarily deactivate Instagram account इसके उपर क्लिक करना है बट आप कुछ लोगों का ये doubt है कि भाय मुझे आपना account permanently delete करना है ये नहीं कि कुछ दिनों के लिए guys आप जैसी बोलोगे वैसा ही होगा आपका account permanently ही delete हो जाएगा बट जो permanently वाला setting है इसे के अंदर आपको मिल जाएगा आपको थोड़ा नीचे जाना है next यहां पर आपको features मिल जाएगा delete your Instagram account like आप इसके उपर क्लिक करेंगे आपके सामने फिर से एक new interface आजाएगा delete your Instagram account android app help like आप इसके उपर क्लिक करेंगे next आपके सामने कई सारे interface आजाएगे android app computer iPhone mobile browser help तो यहां पर आपको क्लिक करना है mobile browser help like आप इसके उपर क्लिक करेंगे तो फिर से आपके सामने एक new interface आजाएगा आपको थोड़ा सा नीचे जाना है तो guys यहां पर आपको features मिल जाएगा delete your account like आप इसके उपर क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने एक new interface आजाएगा guys यहां पर आप देख सकते हो delete your account well guys यह account आप क्यों delete करना चाहते हो इसका यहां पर आपको reason add करना है like up इस icon के उपर क्लिक करेंगे well guys आप इनी में से कोई भी एक option select कर सकते हो कि आप अपना account क्यों delete करना चाहते हो तो यहां पर मैं create second account के उपर क्लिक करूँगा आप अपने according किसी के उपर क्लिक कर सकते हो well guys आप आप देख सकते हो आप अपना password हम पर enter करेंगे जो अपने instagram पर password add किया है अगर आपको आपके instagram का password पता नहीं है तो आप forget password भी कर सकते हो well guys अगर आप अपने instagram का password पता करना चाहते हो तो उपर i button में video की link देदूँगा वस video को देखकर भी आप काफी आसानी से आप अपने instagram का password देख सकते हो actually आपने क्या password सेट किया था या फिर मैं आपको link description box में भी video की link देदूँगा next guys यहाँ पर आप अपने instagram का password एंटर करेंगे password एंटर करना के बात guys यह जो आप account delete कर रहे हो ना यह account delete होने में 30 days का time लगता है 30 days के अंदर यह आपका account permanently lifetime के लिए delete हो जाएगा उससे पहले आपका account delete नहीं होगा but for example guys अगर आपने यह account by mistakes open किया तो आपका account delete नहीं होने वाला है फिर बाद में मुझे आके यह मत बोलो कि भाई आपका video देखकर आपने account delete किया था फिर भी मेरा account delete नहीं होगा क्योंकि होगा भी नहीं आपको login नहीं करना है simply guys यह आप आपको साप साप लिखा है कि आपका यह जो account है delete होने में 30 days का time लगता है maximum 30 days के अंदर आपका account delete हो जाएगा permanently lifetime next आप delete के उपर क्लिक करेंगे next आप ok के उपर क्लिक कर देंगे तो आपका account permanently delete हो जाएगा वल guys यह छोटी सी information आपको कैसा लगा यह मुझे comment box में comment करके जरूर बताना चलिए guys आप next वीडियो पर मिलता है ने वीडियो के साथ तब तक have a nice day bye bye check here